हेलो गाइज, मेरा नाम है राकेश और आप देख रहे हैं Technical Rex यूट्यूब चैनल। आज के इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं कैसे आप अपने FMwhatsApp की चैट को नॉर्मल WhatsApp में ट्रांसफ़र कर सकते हो इन 2024। If you want to see these steps are in English, so you can check description and also caption. You can get all steps in English. So start करते हैं अपना वीडियो। अगर आप WhatsApp यूज कर रहे हो या कोई सा भी WhatsApp यूज कर रहे हो और आपको ये वाला एरर मैसेज शो हो रहा है और आपका जो WhatsApp है वो ऑटोमेटिकली लॉग आउट हो रहा है और लॉगिन करने पर वापस से आपको एरर मैसेज आ रहा है ऑफिशियल WhatsApp यूज करने का, आप इस WhatsApp का नया अपडेट आने तक वेट कीजिए या फिर आप अपना जो WhatsApp है वो नॉर्मल WhatsApp में ट्रांसफ़र कर सकते हो। नॉर्मल WhatsApp में डाटा ट्रांसफ़र करने के लिए आपको कुछ स्टेप्स करने होंगे जो मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। सबसे पहले आपको जाना है अपने file manager में और यहाँ पर आपको चेक करना है आपका जो WhatsApp का folder है उसमें आपका WhatsApp का जो backup है वो पड़ा है या नहीं। आपको जाना है file manager में इंटरनल स्टोरेज और यहाँ पर आपको Android का folder दिखेगा, इस पर क्लिक करना है। यहाँ पर आपको media पर क्लिक करना है और यहाँ पर आपको com.fmwhatsapp का folder दिखेगा, उस पर क्लिक करना है। इसके अंदर आपको FMwhatsApp का एक और folder दिखेगा, उस पर क्लिक करना है। यहाँ पर आपको databases, बैकअप्स एंड media और इसके साथ आपको ट्रेस या अदर कोई भी folder आपको दिखाई देंगे। सो, आपको क्या करना है, आपको बैकअप्स पर क्लिक करना है और इसके अंदर आपके एटलीस्ट 5 टू 6 फाइल्स होती हैं या ज़्यादा भी हो सकती हैं और इसमें जो डेट्स हैं वो सेम डे की होती है। फिर आपको जाना है databases में और इसके अंदर जो फाइल्स होती हैं वो एटलीस्ट आपकी 1 और 2 समथिंग होती है और ज़्यादा होती है तो कोई दिक्कत नहीं है, बट जो लास्ट जो डेट की फ़ाइल होती है वो आपके बैकअप्स और databases की सेम डेट की फाइल्स होनी चाहिए। यानी कि आपके बैकअप्स के folder में जो डेट की फ़ाइल है उसी डेट की फ़ाइल आपके databases के अंदर होनी चाहिए। अगर ये चीज़ आपके file manager में है तो उस डेट से पहले का डाटा आप अपने किसी भी WhatsApp में ट्रांसफ़र कर सकते हो और जो media वाला folder है उसको भी आप ट्रांसफ़र कर सकते हो। media वाला folder आपके डॉक्यूमेंट, फ़ोटोज़, वीडियोज़, स्टिकर्स इन सब के लिए होता है। सो, अब चलते हैं वापस FMwhatsApp में। अगर आपका FMwhatsApp चल रहा है तो आपको क्या करना है, इसका backup ले लेना है। Backup लेने के लिए आपको ऊपर 3 डॉट पे क्लिक करना है, नीचे आपको सेटिंग्स पर क्लिक करना है, आपको नॉर्मल सेटिंग से जाके WhatsApp का backup लेना है। यहाँ पर आपको चैट का ऑप्शन दिखाई देगा, इस पर क्लिक करना है। नीचे आपको चैट backup पर क्लिक करना है और यहाँ से आपको 1 से 2 मिनट लग सकते हैं पूरा FMwhatsApp का backup क्रिएट होने में या कोई सा भी WhatsApp आप यूज करते हो उसका। फिर आपको अगेन file manager में जाना है और इंटरनल स्टोरेज पे क्लिक करना है।
Android पर क्लिक करना है, मीडिया पर क्लिक करना है, com.fmwhatsapp पर क्लिक करना है। यहाँ पर आपको FMwhatsApp पर अगेन क्लिक करना है और यहाँ पर आपको बैकअप्स, डाटाबेसेज और मीडिया का फोल्डर दिखेगा। डाटाबेसेज के अंदर जो फाइल्स होगी वो अप टू डेट होगी, जो लेटेस्ट डेट होगी वो आपको यहाँ पर शो होगी और जो बैकअप्स फोल्डर है उसके अंदर भी आपको उसी डेट की फाइल्स दिखाई देगी। सो ये हो गया आपका backup क्रिएट करने का प्रोसेस। अब आता है अपना नेक्स्ट स्टेप। अगर आपके पास ओल्ड मोबाइल है और जो आपका Android वर्जन है वो सेवन एट से कम है तो उसके अंदर आपका जो फोल्डर है वो आपके बाहर की साइड बनता है, यानी कि आपका जो डी सी I am documents और जो डाउनलोड्स के फोल्डर्स होते हैं बाहर की साइड इंटरनल स्टोरेज में, उनके नीचे आपको FMwhatsApp का फोल्डर दिखता है। अगर आप वहाँ पर क्लिक करते हो तो आपको ये तीनों फोल्डर वहीं पर मिल जाते हैं। तो ओल्ड मोबाइल के अंदर आपका जो backup है वो file manager के बाहर की साइड ही क्रिएट होता है, Android फोल्डर में क्रिएट नहीं होता है। बट जो लेटेस्ट मोबाइल है Android एट नाइन टेन जो भी प्लस के हैं, इन सब की जो फाइल्स है वो Android फोल्डर के अंदर क्रिएट होती हैं। अब चलते हैं हमारे नेक्स्ट स्टेप पर। अगर आपको अपने WhatsApp की चैट को किसी दूसरे डिवाइस में ट्रांसफ़र करना है तो आप अपना जो ये com.fmwhatsapp का फोल्डर है या फिर जो बाहर की साइड आपका FMwhatsApp या WhatsApp का फोल्डर क्रिएट होता है, उस फोल्डर को आप जिप फाइल में क्रिएट कर देना या फिर कंप्रेस कर लेना। उसके बाद उस कंप्रेस फाइल को आप अपने न्यू मोबाइल में ट्रांसफ़र कर लीजिए और जो फाइल लोकेशन है वो मैं आपको जो नेक्स्ट स्टेप में बताने वाला हूँ, वैसे ही आपको उसी फोल्डर में कॉपी पेस्ट कर लेना है। अब चलते हैं हमारे नेक्स्ट स्टेप में। अब अगर आपको FMwhatsApp की चैट को नॉर्मल WhatsApp में ट्रांसफ़र करना है, उसके लिए आपको पहले ऑफिशियल WhatsApp डाउनलोड कर लेना है प्ले स्टोर से। अब आपको अपना नॉर्मल WhatsApp एक बार ऑन करना है, एग्री एंड कंटिन्यू पर क्लिक करना है और जो भी परमिशंस ये आपसे माँगता है उसको अलाउ कर लेना है। परमिशन को अलाउ करने के बाद आपको यहाँ से बैक आ जाना है और आपको जाना है अपने file manager के अंदर। अगेन आपको Android मीडिया यहाँ पर आ जाना है। यहाँ पर आपको com.fmwhatsapp के नीचे com.whatsapp का फोल्डर मिलेगा और इसके अंदर आपको एक WhatsApp का फोल्डर मिलेगा या फिर आपको यहाँ पर जीरो फाइल्स शो होगी। आपको क्या करना है, जो ये न्यू फोल्डर क्रिएट हुआ है com.whatsapp नाम से, इसको सेलेक्ट करना है और इसको डिलीट कर देना है क्योंकि इसके अंदर जीरो फाइल्स है और ये आपके ऑफिशियल WhatsApp का फोल्डर क्रिएट हुआ है। अब आपके पास जो FMwhatsApp का फोल्डर था उसको आपको रीनेम करना है। रीनेम करने के लिए आपको इसको सेलेक्ट करना है और जो आपको आगे com.fmwhatsapp लिखा है, इसको आपको करना है com.whatsapp। यहाँ पर आप स्क्रीन पर देख सकते हो com.whatsapp और ओके पर क्लिक कर देना है। और इसके अंदर जो आपका FMwhatsApp का folder है उसको भी आपको रीनेम करना है। एफ एम को आगे से कट कर लेना है और जो WhatsApp है उसको एज इट इज़ रख लेना है। स्पेलिंग आप देख सकते हो, डब्लू आपका कैपिटल होगा, एच स्मॉल, बाकी सारे स्मॉल, और जो लास्ट में ए डबल पी है, ए जो है आपका कैपिटल रहेगा और पी पी स्मॉल। ये आपको क्रिएट कर लेना है और ओके पर क्लिक कर देना है। आपको यहाँ से बैक आ जाना है। आपके मोबाइल के जो भी रिसेंट्स ऐप होते हैं उन सबको आपको यहाँ पर क्लोज ऑल कर लेना है या क्लियर कर लेना है। अब आपको WhatsApp की जो ऐप इन्फो होती है उसके अंदर जाना है, या फिर आप सेटिंग में जाकर ऐप मैनेजर में जाके भी WhatsApp की ऐप इन्फो में जा सकते हैं। यहाँ पर आपको ऐप स्टोरेज पर क्लिक करना है। यहाँ पर आपको जितनी भी परमिशंस दिखती हैं उन सभी परमिशंस को आपको अलाउ कर लेना है। सारी परमिशन को अलाउ करने के बाद बैक आ जाना है। आपको अगेन फिर से सारे ऐप्स रिसेंट से क्लियर कर लेना है। अब आता है हमारा नेक्स्ट स्टेप। ये स्टेप्स कंप्लीट हो जाने के बाद आपको अपना मोबाइल रीस्टार्ट करना है। जब आपका मोबाइल वापस ऑन हो जाए, आपको एक बार आपकी जो file manager है उसमें जाना है और जो आपका WhatsApp का folder था जो आपने अभी रीनेम किया था उसमें एक बार चेक कर लेना है कि आपके जो database की फ़ाइल है और जो बैकअप्स folder की फ़ाइल्स है वो सेम डेट की है या नहीं है। अगर सेम डेट की है देन आप नेक्स्ट स्टेप की ओर जा सकते हैं। अब आपको क्या करना है, आपका जो नॉर्मल WhatsApp है उसको ऑन करना है, एग्री एंड कंटिन्यू पर क्लिक करना है और आपको यहाँ पर आपके नंबर एंटर करने हैं। नंबर एंटर करने के बाद आपको नेक्स्ट पर क्लिक करना है, ओके पर क्लिक करना है और जो भी आपकी ओटीपी है वो आपको यहाँ पर टाइप करनी है। अगर आपका WhatsApp पहले से कहीं लॉगिन है तो आपको ओटीपी उसी WhatsApp में मिल जाएगी या फिर आपको टेक्स्ट मैसेज के थ्रू भी ओटीपी मिल जाती है। अगर आप दिन में चार से पाँच बार ट्राई करते हो तो आपकी ओटीपी लेट आने का चांस बन जाता है, या फिर आपको वेट करना होता है ट्वेंटी फोर आवर्स का, या फिर कभी-कभी सेवन डे भी लग जाते हैं। सो, एक ही दिन में पाँच से छः बार आप ट्राई ना करें, बेटर रहेगा आपके लिए। जैसे ही आप ओटीपी एंटर कर देते हो, आपको यहाँ पर परमिशंस जो भी आती हैं उसको अलाउ करना है और जैसे ही आप अलाउ करोगे आपको यहाँ पर रीस्टोर का ऑप्शन दिखाई देगा।
अगर आपको रिस्टोर का ऑप्शन दिखाई नहीं देता है, आपको यहाँ से बैक आ जाना है, जो भी ऐप्स है उसको रिसेंट से हटा देना है, आपको जाना है वापस file manager में और आपको चेक करना है कि आपने जो फाइल्स है वो सही से पेस्ट करी है या नहीं करी है, आपका जो folder है उसका नाम आपने सही दिया है या नहीं दिया, ये सब चेक कर लेना है। अगर सही है तो आपको फिर से आपका मोबाइल रीस्टार्ट करना है। जैसे ही आप वापस ऑन करोगे और फिर आप WhatsApp को ऑन करना, आप जैसे ही परमिशंस को अलाउ करोगे आपको रिस्टोर का ऑप्शन दिख जाएगा। अब रिस्टोर पर आपको क्लिक करना है और थोड़ा सा आपको वेट करना है, जो भी आपका डाटा है वो कैलकुलेट होकर यहाँ पर आपको शो होगा और थोड़ी देर में आपको यहाँ पर सारी जो भी मैसेजेस हैं वो यहाँ पर आपको शो होंगे। इतने मैसेज इसने रिस्टोर किए हैं। आपका जो भी डाटा होगा वो आपका थोड़ी देर में रिस्टोर हो जाएगा। अब आपको ओके पर क्लिक कर देना है और जो भी आपका नाम है वो आपको टाइप करना है और नेक्स्ट पर क्लिक करना है। अब आप देख सकते हो आपका जो WhatsApp है उसके अंदर आपकी सारी चैट्स वगैरह आ चुकी है। आपने जो भी रिसेंट में चैट की थी वो सारी चैट आपको मिल चुकी है। तो ऐसे ही आप अपनी WhatsApp की चैट को किसी भी WhatsApp में ट्रांसफ़र कर सकते हो। इवन आप किसी भी दूसरे डिवाइस में भी इसको backup ले सकते हो। आपका जो भी WhatsApp का डाटा है वो सारा रिस्टोर हो जाएगा। Thank you for watching this video. अगर आपका रीनेम या फाइल कॉपी पेस्ट इस file manager या फाइल्स एप्लीकेशन से ना हो तो आप प्ले स्टोर से ये वाली जेड आर्काइव एप्लीकेशन डाउनलोड करके कर सकते हैं। जेड आर्काइव एप्लीकेशन से आप इजीली फाइल का नाम चेंज कर सकते हैं, किसी भी फाइल्स को कॉपी पेस्ट भी कर सकते हैं। मेरे TELEGRAM चैनल पर काफ़ी दिन से इतने सारे मैसेज आ रहे थे कि FMwhatsApp ban हो रहा है और वो सब ऑटोमेटिकली लॉग आउट हो रहे हैं और ऑफिशियल WhatsApp डाउनलोड करने का ऑप्शन आ रहा है, backup कैसे लेना है, इतने सारे मैसेज आ रहे थे। इसलिए मैंने ये वाला वीडियो बनाया है ताकि ईजिली आप अपनी WhatsApp की चैट को ट्रांसफ़र कर सकते हो किसी भी डिवाइस में या किसी भी WhatsApp में। वीडियो में मैंने जो आपको स्टेप्स बताए हैं या जो फाइल लोकेशंस बताई हैं, उस फाइल लोकेशन के बिना आप अपना WhatsApp इजीली backup नहीं ले पाओगे। तो जो फाइल लोकेशन है उनको आप ज़रूर से चेक करना एंड जो स्टेप्स हैं उनको आप ज़रूर से फॉलो करना। सो, अगर आपको ये वाला वीडियो पसंद आए तो लाइक कर देना और अपने फ्रेंड के साथ इस वीडियो को शेयर ज़रूर कर देना जिसको भी अपना WhatsApp या FMwhatsApp या कोई सा भी WhatsApp ट्रांसफ़र करना है किसी भी WhatsApp में या फिर दूसरे मोबाइल में ट्रांसफ़र करना है। और नीचे कमेंट करके ज़रूर बताना आपका WhatsApp इजीली backup हो गया था या नहीं। और ऐसे ही वीडियोस देखने के लिए फॉलो एंड सब्सक्राइब भी कर लेना। सो, मैं मिलता हूँ आपको किसी और नई वीडियो में। So thanks for watching this video.